दोस्तों इस video में YouTube Vanced not working के बारे में हम बात करने वाले हैं, जिसमें आपको एक मैसेज दिखाई देता है, जैसा कि आपको ये मोबाइल की स्क्रीन पर दिख रहा होगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है the following content is not available on this app. तो इसका मतलब क्या है, और उसके नीचे लिखा हुआ है watch on the latest version of YouTube. तो ये प्रॉब्लम क्यों आती है और आपका यूट्यूब काम क्यों नहीं कर रहा है, ये सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो अगर आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखते रहिएगा। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो अपने भाई के चैनल Technical Ratnakar चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। अगर आपके यूट्यूब में भी ये प्रॉब्लम आती है तो आपको क्या करना है कि आप यहाँ मोबाइल की स्क्रीन पर देखिएगा। इसको सॉल्व करने के लिए हमें सेटिंग पर जाना पड़ेगा। यूट्यूब की सेटिंग में नहीं, मोबाइल की सेटिंग में। मोबाइल की सेटिंग यहाँ से ओपन कर लेंगे। मोबाइल की सेटिंग ओपन करने के बाद आपको ऐप में जाना है। ऐप के ऑप्शन में आ जाएंगे ना तो यहाँ से आपको यूट्यूब सर्च करना है। यूट्यूब ऐप में जाएंगे ना तो यहाँ पर आपको फोर्स स्टॉप का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको अपने यूट्यूब को फोर्स स्टॉप कर देना है। फोर्स स्टॉप करने के बाद ये देखेंगे कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हुई है या नहीं हुई है। अगर नहीं हुई है तो और कुछ काम आपको करना है। आपको क्या करना है कि यहाँ स्टोरेज का ऑप्शन दिख रहा है ना, तो स्टोरेज पर आप क्लिक कर दीजिए। स्टोरेज पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको क्लियर कैश का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको क्लियर कैश कर देना है। अगर क्लियर कैश करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको क्या करना है कि यहाँ क्लियर स्टोरेज का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो आपको क्लियर स्टोरेज पर क्लिक कर देना है, तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर इसके बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो एक काम और आपको करना है। सबसे पहले आपको यूट्यूब ओपन कर लेना है। यूट्यूब जैसे ही ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर चैनल का आइकन दिख रहा होगा, तो चैनल के आइकन पर क्लिक कर दीजिए। चैनल के आइकन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा टर्न ऑन इनकॉग्निटो, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद ये ऑप्शन आपका ऑन हो जाएगा, फिर इसको आप ऑफ कर दीजिएगा, उसके बाद आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, तो ये सब सेटिंग कर लीजिएगा तो आपका यूट्यूब चलने लगेगा। और एक बात और, मैंने एक वीडियो बनाया है जिसमें यूट्यूब की बहुत सारी सेटिंग बताई है जो न्यू यूट्यूबर के लिए बहुत जरूरी है। अगर आप एक न्यू यूट्यूबर हैं तो उस वीडियो को जरूर आप देख लीजिएगा। तो वो सेटिंग करने से क्या होगा कि आपका वीडियो उस ऑडियंस तक पहुंचेगा जिस ऑडियंस को उस वीडियो की जरूरत होती है। तो अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने आई बटन पर दे दिया है, और जो आपको ये वीडियो दिख रहा है ना तो इस वीडियो को देख लीजिएगा, तो आपको पता हो जाएगा कि यूट्यूब में कैसी कैसी सेटिंग कर लेनी चाहिए। ओके, तो I hope कि वीडियो आपको समझ में आ गया होगा और ये वीडियो आपको अच्छा भी लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा ना तो अपने भाई के चैनल Technical Ratnakar चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।